जै स्री कृष्णा राधे राधे आकडे का पौधा जिसे हम आक का पौधा या मदार का पौधा भी कहते हैं सिवजी को सबसे ज़्यादा पसंद है आक के पौधे का जड़ इसके पत्ते और इसके पुस्प फल भी क्योंकि इसके जड़ के बहुत सारे तांतरिक प्रियोग तो होते ही हैं पर इसकी जड़ में गनेज जी भी जव पौधा 12 साल पुराना है उसमें अपने आप उगाते हैं तांतरिक पौधा है ये जिसको हम मदार कहते हैं ाकडे का पौधा कहते हैं कहा जाता है अगर इसका एक टुकड़ा कमर में आप धारन कर लें तो बंदे अस्तरी को भी संतान हो जाता है अगर दाहिने भुजा में धारन कर लें तो सौभाग्य बढ़ता है इस पौधे के जड़ में गनेज जी की आकरिती कुछ साल पुराना होने पर अपने आप उगात है गंभीर से गंभीर परेसानी भी इस पौधे की जड़ से समाप्त हो जाता है और घर की रक्षा के लिए तंत्र क्रियाओं से बशने के लिए इस पौधे को अगर अपने घर के मुखे दरवाजे पर लगा दे तो नजर दोस्त तंत्र प्रभाव टोना टोटका सब समाप् तो मदार के जड़ को बहुत सारे प्रयोग हैं लेकिन इस पौधे में फलवी लगता है आपने देखा होगा सुखने के बाद रूई के तरह उड़ता है तो मदार का पौधा अगर आपके घर के बाहर अपने आप उगाया है तो आप बड़े ही भागे साली है नहीं उगा ह तो मदार का पौधा का एक डाली तोड़कर ले आए उस व्यक्ति के उपर से साथ बार उतार कर आप उसको कहीं पर ले जाकर फेक दें आप देखिए उनका स्वास्त जल्दी ठीक हो जाएगा क्योंकि यह नजर हाय बद्दुआ बुरे दोस्त को समाप्त कर देता है तो इस पौधे में अध्वुत चमतकारिक सकती है जो जीवन के हर परेसानी से हर समस्या से आपको बचाता है लेकिन इसके कुछ खास प्रियोग भी होते हैं मदार के पौधे में जो फल लगा होता है आप एक फल ले आईए उसमें से निकाल कर कच्चा हो या सुखा हो वो फरक नह सड़ जाएगा आप लाकर अपने घर में इसको पूझा वगरा करके कहीं भी आप च्छत पे या च्छजे पर कहीं भी आप ऐसे जगह रख दें कि जहां यह सूख जाए सड़े नहीं इसके बाद लाल कपड़े में लपेट कर आप इसको संभाल कर रख लें जीवन के हर मु पूस्प है उस पूस्प को अगर आप नियमित रूप से सिपजी पर अरपीत करें तो जीवन की हर मुश्किलों से आप बाहर निकलाते हैं बहुत सिंपल है परियोग इसका बहुत ही अचूख है अगर सत्तुर बिलोधी परिसान कर रहा है तो मदार के पौधे के पास लें फिर बैठिएगा तो जितने सत्तुर हैं उतना ही पत्ता तोड़ लें अलग अब पत्ते पर उसी मदार के जड़ जो दूद निकला है उसी से सत्तुर का नाम लिकर वहीं जड़ में दबा दे और उसके उपर मिट्टी भी डालना है व्याद रखिएगा लेकिन हर एक स सत्तुर हों तो एक पत्ते पर ही आपको लिखना है लेकिन एक से ज़्यादा सत्तुर हों तो अलग अलग पत्ता बेभार करें लेकिन इसी पौधे के पत्ते को तोड़ने से दूद निकला है उसी दूद से आप उंगली के सहारे या किसी चीच के सहारे रूई के सहारे आप सत्रू का नाम लिख सकते हैं और सत्रू का नाम लिखने के समय सत्रू का भाव रखिये मन में कि वो सांथ हो जाए आपको दुबारा परिसान नहीं करे और ये परक्रिया लगातार तीन सनिवार या तीन मंगलवार को कर लीजेगा आपके साथ रूस सांथ हो जाएंगे वो चाहकर भी आपका बाल भी बाका नहीं कर पाएंगे लेकिन अगर सनिदेव, राहू, केतु की पिड़ाएं हो आप चाहते हैं कि जल्दी इन से मुक्ति मिल जाए तब आकडे के पौधे के फल से रूई निकलता है आपने देखा, और उस रूई निकलता है सुख जाने पर तो इस रूई को आप खठा कर ले यानि कि पहले ही जब देखिए कि निकलने लगा है आप तोड़के ले आईए इसकी बाती बना लीजे सरसोंत के तेल डाल कर दीपक में मिट्टी का दिया में इसी बाती को यूच करना है आपको और पीपल की नीचे जला दिया किया रहे हर सनीवार की सांग लगातार पांस सनीवार करें तो सनी राखुकेतु की पिड़ाएं सांथ हो जाएगी धन्यवार